hello students, आप सभी का स्वागत है हमारे क्लास Class Of Pawan में। तो BSc 1st year examination Bastar university वाले स्टूडेंट का कमेंट आया तो मैं इस पर वीडियो बना रहा हूँ। तो आपका सब्जेक्ट है organic chemistry paper 2 है ये, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए यूनिट फर्स्ट के क्वेश्चन के आंसर आप किस तरीके से लिखेंगे, मैं इसको थोड़ा एक्सप्लेन भी करूँगा और पूरे क्वेश्चन के आंसर आपको बताने वाला हूँ। तो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके रखिएगा और इस पर डिटेल कॉन्सेप्ट वाइज वीडियो भी और आगे जाके अपलोड होंगे, तो यहाँ से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। तो यहाँ पे देखिए आगे बढ़ते हैं हम। यूनिट फर्स्ट का पहला क्वेश्चन है, प्रेरणिक प्रभाव क्या है, इसके अनुप्रयोग की व्याख्या कीजिए। तो ध्रुवीय सहसंयोजक बंध की उपस्थिति में कार्बन श्रृंखला में जो सिग्मा बंध होता है उसके इलेक्ट्रॉनों का विस्थापन ही प्रेरणिक प्रभाव कहलाता है। यह दो प्रकार से होता है, प्लस आई प्रभाव और माइनस आई प्रभाव, ठीक है। इस तरीके से आपको एग्जाम्पल देना है। चाहो तो आप इसको ये, ये भी आपको नोट करना है ताकि अच्छे से इसको डिटेल में आप बना सको, ठीक है। प्रेरणिक प्रभाव का चिन्ह किस तरीके से होता है, यहाँ पे इस तरीके से हमने इसको पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है। फिर इसके बाद देखिए इसको प्रभावित करने वाले कारक या फिर इसी को कहते हैं हम क्या, सॉरी इसके अनुप्रयोग, है ना। इनका जो अनुप्रयोग है आपको यहाँ से नोट करना है इसके अनुप्रयोग को, ठीक है। बंध लंबाई पर क्या प्रभाव पड़ता है प्रेरणिक प्रभाव का, द्विध्रुव आघूर्ण पर क्या होता है प्रभाव पड़ता है, ठीक है ना। ये सब पे हमने बताया हुआ है। अम्लों की अपेक्षित क्रियाशीलता, फिर एल्किल हैलाइडों की क्रियाशीलता, ठीक है, इन सब के बारे में टोटल हमने बता दिया है चार पॉइंट में। तो ये पूरे आपको नोट करने हैं। फिर आगे बढ़ते हैं हम यूनिट नंबर फर्स्ट का ही बी का आंसर, जहाँ पे एस पी थ्री संकरण या चतुष्फलकीय संकरण को उदाहरण देकर हमको समझाना है। तो एक एस और तीन पी कक्षक आपस में अतिव्यापित करके एक नए संकरित कक्षक का निर्माण करते हैं, जिनको हम कहते हैं एस पी थ्री संकरित कक्षक तथा यह घटना संकरण एस पी थ्री संकरण कहलाता है, ठीक है। वैसा ही है रिलेटेड डेफिनेशन। फिर आगे बढ़ते हैं हम इसके एग्जाम्पल पे। तो एग्जाम्पल हमने दिया हुआ है सी एच फोर का, मेथेन का, ठीक है, क्योंकि मेथेन की संरचना जो है समचतुष्फलकीय होता है और यह एस पी थ्री संकरण प्रदर्शित करता है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने बनाया हुआ है, इसको नोट कर लीजिएगा। फिर आगे बढ़ते हैं यूनिट टू में, जहाँ पे न्यूमैन और फिशर सूत्र देना है और उसका उस पर टिप्पणी लिखना है। तो न्यूमैन सूत्र पर हमने यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। फिर इसके बाद है फिशर प्रक्षेप सूत्र, यहाँ पे हमने इसके आंसर भी बताए हुए हैं, तो इनको पूरा आप नोट कर लीजिएगा यहाँ तक, ठीक। फिर आगे बढ़ते हैं यूनिट टू का बी का क्वेश्चन, ज्यामितीय समावयवता को समझाइए। संक्षिप्त में हमको ज्यामितीय समावयवता समझाना है।
ठीक है, तो जब किसी यौगिक में कार्बन परमाणु में यौगिक के में कार्बन परमाणु आपस में युग्म बंध द्वारा जुड़े रहते हैं, प्रत्येक कार्बन दो भिन्न भिन्न समूह संलग्न रहता है प्रत्येक कार्बन पर, तब carbon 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 double बंध के कारण इस अक्ष पर मुक्त घूर्णन संभव नहीं हो पाता है। कार्बन परमाणु से संलग्न दो विभिन्न समूह अंतरिक्ष के में दो प्रकार से स्थित हो जाते हैं। ऐसे यौगिक में दो अणु यौगिक के अणु दो संरचनाएं ग्रहण कर लेते हैं। प्रत्येक संरचना एक समावयवी को प्रदर्शित करती है। विभिन्न ज्यामिति के कारण ये समावयवी ज्यामिति समावयवी कहलाता है। ठीक है, इस प्रकार समावयवता को हम ज्यामिति समावयवता कहते हैं। देखिए सीस और ट्रांस रूप में इसको प्रदर्शित किया जाता है। देखिए जब कार्बन कार्बन के बीच डबल बंद हो तो हमने यहाँ पे देखिए उदाहरण दिया है मैलोइक और फ्यूमेरिक अम्ल का। फिर इसके बाद यहाँ पे थोड़ा एक्सप्लेन भी किया हुआ है, इसको पूरा नोट कीजिएगा। फिर इसके बाद यहाँ पे हमने सिंट्राकोनिक एसिड अम्ल और मीसाकोनिक अम्ल के बारे में भी बताया है उदाहरण में। फिर यहाँ पे स्टीलिन ज्यामिति समावयवता को भी प्रदर्शित किया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ तक आपके दो यूनिट कंप्लीट। फिर आगे बढ़ते हैं यूनिट नंबर थ्री पर, जहाँ पे है ब्यूटेन का, सॉरी एथेन का हमको क्या करना है, एन ब्यूटेन भी बोलते हैं इसको, एथेन भी बोलते हैं। ठीक है, तो ये एथेन का है, ध्यान दीजिएगा, है ना। एथेन का हमको संरूपण करना है और पूरी अवस्थाओं को लिखना है। ठीक है, तो एथेन है यहाँ पे। फिर देखिए यहाँ पे पूर्ण ग्रसित, ग्रसित, सांत्रित और यहाँ पे गॉस रूप। ठीक है, ये सब चीज़ का हमने यहाँ पे स्वरूपण में आपको बता दिया है, पूरा इसको नोट कीजिएगा और इसके थ्योरी भी है, इसको भी बनाइएगा पूरा लाइन से। ठीक, अब आते हैं यूनिट नंबर थ्री के बी वाले क्वेश्चन में, जो है बेयर तनाव सिद्धांत की कमियां। ठीक है, तो यहाँ पे सिद्धांत की जो कमी है ये हमने यहाँ पे चार पाँच पॉइंट पे टोटल बता दिया है। इसके बाद इसी क्वेश्चन का आंसर है साक्ष्य मोहर तनाव के बारे में भी आपको बताना है। ठीक है, तो बेयर तनाव से रिलेटेड ही है। यहाँ पे देखिए नौका रूप और कुर्सी रूप है ना, इसी के द्वारा समझाया गया है इसको। यहाँ तक कंप्लीट इसका आंसर है। फिर आगे बढ़ते हैं यूनिट नंबर फोर पे, जहाँ पे निम्नलिखित अभिक्रियाओं का वर्णन कीजिए, जो कि है वुड्स अभिक्रिया। तो एल्किल हैलाइड का दो अणु सोडियम के साथ अभिक्रिया करता है, यानी कि जब उसको गर्म करते हैं ईथर की उपस्थिति में तो एल्केन की प्राप्ति होती है। ये संपूर्ण अभिक्रिया कहलाती है वुड्स अभिक्रिया। देख लीजिए इस तरीके से अभिक्रिया इसका बनाया गया है। ठीक है, फिर है आगे आपका डील्स एल्डर अभिक्रिया। तो संयुग्मित डाइइन की अभिक्रिया जब हम एल्किन के साथ कराते हैं तो एक चक्रीय यौगिक बनता है छह सदस्यीय। ठीक है, तो इसी अभिक्रिया को कहते हैं डील्स एल्डर अभिक्रिया। तो यहाँ पे देखिए ये थ्योरी है और यहाँ आगे इसका रासायनिक समीकरण हमने बता दिया है। ठीक है, तो इसको टोटल आप नोट कीजिएगा कंप्लीट।
फिर आगे बढ़ते हैं हम इसी का थर्ड परऑक्साइड प्रभाव या प्रति मार्कोनिकॉफ नियम। तो यहाँ पे देखिए प्रति मार्कोनिकॉफ नियम में होता क्या है, देखिए कार्बनिक परऑक्साइड जैसे कि बेंजोइल परऑक्साइड की उपस्थिति में किसी असममित एल्कीन पर HBr का योग यानी कि हाइड्रोजन ब्रोमाइड में जो जुड़ने वाला ऋणात्मक भाग है वो कार्बन परमाणु के उस कार्बन से जुड़ता है जहां हाइड्रोजन की संख्या सबसे अधिक होती है। ठीक है, ये है आपका देखिए मार्कोनिकॉफ और मार्कोनिकॉफ नियम के विपरीत यहाँ पे हमने इस तरीके से दोनों को समझाते हुए बताया है। फिर इसकी क्रियाविधि जो है, ठीक है, इस तरीके से क्रियाविधि ये बनेगा, तो ये पूरा नोट कीजिएगा यहाँ तक। ठीक, फिर आगे बढ़ते हैं यूनिट नंबर फाइव का ए जो है इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अभिक्रिया। तो यहाँ पे देखिए बेंजीन में नाइट्रीकरण और हैलोजनीकरण को समझाना है, चार नंबर का क्वेश्चन है। तो थोड़ा सा इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन पे भी मैंने यहाँ पे इसके आंसर इसमें ऐड किए हैं ताकि चार नंबर आपको पूरा मिले। तो यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अभिक्रिया के बारे में हमने बताया है, ठीक है, इसका मैकेनिज्म में किस तरीके से ये अनुनादी संरचनाएं बनाता है अपनी क्रियाविधि में, ये बताया हुआ है हमने। ठीक है, फिर इसके बाद हमने बताया है क्या, नाइट्रीकरण। तो बेंजीन जो है सांद्र एच एन ओ थ्री और सांद्र एच टू एस ओ फोर के मिश्रण के साथ 50 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर गर्म करने पर नाइट्रोबेंजीन बनाता है। तो यहाँ पे देखिए अभिक्रिया हमने इस तरीके से दिखाया हुआ है, इसकी क्रियाविधि भी यहाँ पे बता दिया है, तो पूरा नोट कीजिएगा कंप्लीट इसको। फिर है देखिए हैलोजनीकरण। तो जब एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन हैलोजन के साथ कमरे के ताप पर अंधेरे पर किसी हैलोजन वाहक यानी कि लोहा, आयोडीन, फास्फोरस या रेड फास्फोरस जो होता है की उपस्थिति में क्रिया करता है तब एरिल हैलाइड मिलता है। जैसे बेंजीन क्लोरीन के साथ हैलोजन वाहक की उपस्थिति में क्रिया करके क्लोरोबेंजीन बनाता है। तो A L C L three यहाँ पे उत्प्रेरक का हमने उपयोग किया हुआ है रासायनिक अभिक्रिया पे, और इस तरीके से इसका पूरा कंप्लीट मैकेनिज्म है, इसको ध्यान से नोट कीजिएगा। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं हम फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया। तो फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया, इस क्रिया में जब बेंजीन एल्किल हैलाइड या एसिल हैलाइड से निर्जल A L C L three की उपस्थिति में क्रिया करता है तो बेंजीन में क्रमशः एल्किल और एसिल व्युत्पन्न बनाता है। तो यहाँ पे देखिए हमने अभिक्रिया का पूरा संक्षिप्त वर्णन किया हुआ है देखिए, और साथ ही साथ हमने यहाँ पे इसका क्रियाविधि को भी कंप्लीट बता दिया है। तो नोट कीजिएगा और जितना हो सके इसे शेयर कीजिएगा, कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हो। इसी के साथ मैं मिलता हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जितना हो सके इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा।